हाई फ्रेंड्स आज मैं आपको कफ सीरफ सेयर कर रहा हूँ बलकुल नए तरीके का नया नुस्का है सिर्फ एक बार एक चम्मच पीलो दिन में दो बार कितनी भी सरदी खासी चुखाम या आपके लंक्स में यानी फैंपड़ों में छाती में कितना भी बलगम जमा हो गया है सब कुछ बलकुल ठीक हो जाएगा यह बहुत ही रामबार्ण उसका है इसमें सभी ऐसी चीज़े हैं जो आपको किचन में आसानी से मिल जाएंगी कैसे लेना है बड़े या छोटों को आईए बनाने की बिदी बताता हूँ हाई फ्रेंड्स मैं अरविंद कुमार एके किलासिस में स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स अगर आज यह वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए तता सब्सकाइब कीजिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स यह मैं जो आपको नुस खाम है या सर्दी की वज़े से आपको फीवर रहता है बिल्कुल एक ही खुराक से बिल्कुल आपको ठीक हो जाएगा और जादा नहीं केबल दो दिन ये पी लेना बिल्कुल जड़ से आपका ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा तो स्टार्ट करते हैं कि आपको क्या क्या लेना हैं हल्दी लेनी है आपको आदा चम्मच यह आपकी हल्दी हल्दी आपको लेनी है आदा चम्मच तो आपको अजवाइन लेनी है आदा चम्मच यह आपकी अजवाइन हो गई आदा चम्मच देखी अजवाइन हो गई हल्दी हो गई इसके बाद में आपको आठ लेनी है काली मिर्च, आठ काली मिर्च आपको लेनी है, आप काउंट कर लेना, आठ काली मिर्च आपको लेनी है, इसके बाद में आपको जो लोंग लेनी है, फूल वाली लोंग, ये फूल वाई लोंग हैं, आपको पता है कि ये जो लोंग हैं, या काली मिर्च हैं, ये आपको कितनी भी चाहें कितनी भी पुरानी खांसी है, इन दोनों सभी बीमारियों में काफी फायदेमंद होता है, क्योंकि ये काली मिर्च और लॉंग इन सभी बीमारियों में जितनी फैंपड़ों की बीमारिया है, या आपके फंपड़ो में काफी भलगम जनमा हो गया है या फीवर रहता है तो इन सबी में काफी फायदे मन्द होती है लॉण और काली मिर्च इसके बाद में आपको लेनी है दाल चिनी देखे दाल चिनी पंसारी कि हाँ सांवा diff toe मिल चूचि अगर आप इसकी धानी कूछ अगर आप इसकी मातरा जादा या कम करते हैं तो आपको यह बिलकुल गुल भी साहदानी करता है क्योंकि यह काफी अर्जी करते हैं तो आपको दाल टीन व्याओं आधा चम्मच किपीछ नहीं दाल तिंह आपको माध चम्मच इसके बाद में आपको तुलसी के पत्ते लेने हैं 14-15 क्योंकि तुलसी के पत्ते जब आप 14-15 लेते हो क्योंकि तुलसी के पत्ते मैंने यह लिये हैं स्यामा तुलसी होती है यह 14-15 आप तुलसी के पत्ते ले सकते हो इसके बाद में आपको लेनी है मुलेठी यह मुलेठी है मुलेठी भी मैंने पीस के रख ल बलगम जमा रहता हो या आपका गला खराब रहता है या गला बैट गया है मुलेची आपको लेनी आदा चमश यह हो कई आपकी मुलेची अब इस बाद में आपको लेनी हैं अदरख कितना लेना है आपको अदरख करीम 1 इamous जादा आपको लेना नहीं है जितना अद्रक मैंने बताया है उतना ही आपको अद्रक लेना है और तुम्हें पता है कि अद्रक कितना फायदेबंद होता है चाहिए सर्दी हो खांसी हो जुकाम हो या बलकम जमा रहता हो या इसकी वैसे फीवर रहता हो तो काफी जादा आगे बताँगा किस तरीके से इस सभी जो नुस्के मैंने बताए हैं जितने भी मैंने इस सारे मैंने अजवाइन हो गया इना जितने चीजां बताई हैं इसको बनाने की विधी कैसे बनाते हैं कैसे आपको प्रयोग करना है छोटे बढ़े के क्योंकि छोटे बढ़े को अलग मैं कितना भी पुराना सर्दी खांसी चुखाम था बलगम जगमा था किसी भी दबाई से आपको फायदा ने मिला आप एक बार इस निश्क्य को ज़रूर प्रयोग करें तो यह हो गया आपका कद्दूकस तो मैंने इसमें आठ चीजां बताई तो सबसे पहले मैंने हल्दी ब कबमच इसके बाद मैं अधरक त्दूकस किया है करीब एक इंची और इसमें आपको गुड़ और मिलाना है तो इसको बनाने के लिए आपको एक ग्लास पानी लेना है और एक ग्लास पानी को आपको बड़े बरतन में कोई बड़ा कटोरा हो उसमें आपको मिला देना है और इस एक ग्लास पानी में आपको जितनी भी आपकी ये और इसमें आपको मिला देना है और फिर इसके बाद एक ग्लास का पानी 11o रहजाए अिसे आपको यह तब तक बॉल करना है जब तक यह एक मिलाक का पानी 11 kosmark रहयेगा तब इसको आपको च्छान कर गुलूवना आपको पीना है म अब इसको अच्छे से इसे छान ले ना बहले न इस तरीक infection चान ने के भाद में अच्छे से जो सका लुकृट फोर में जाननाि अच्छे से चान लेना अच्छे से चानना आँ चाहें प्रेस कंड़े ऑफ दुनीर हैd अच्छी से पियो गए आप कि आपको प्रियुक कैसे करना है सुबह साम जाइने भी शरी आपको रहता है ये सबी आपका बलगम सबी निकल जाएगा इसके ज़से आपको चाहां बुखार भी रहता है तो बुखार से भी आपको फूरा रहात मिलेगी तो अगर आपको वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो चैनल को सबी के पास सेयर करें लाइक करें कमेंट करें और अगर नए ह झाल करें तो आपको बुखार भी रहता है तो यह तो आपको वीडियो था आपको वीडियो था है